नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। महाराष्ट्र की राजनीति से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, BJP नेता Mohit Kamboj और एनसीपी के नेता nawab malik के बीच तकरार लगातार बढ़ती दिखाई दे रही है। आपको बता दें, BJP नेता Mohit Kamboj ने nawab malik पर एक तीसरा केस दर्ज किया था, जिसमें अब कोर्ट ने 13 दिसंबर तक इस आपराधिक मामले के आदेश के लिए ये पूरा मामला सुरक्षित रखा है। तो लगातार ये आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला महाराष्ट्र में जारी है। हमने देखा है कि किस तरीके से Aryan Khan cruise drug case सामने आने के बाद से जिस तरीके से nawab malik ने Mohit Kamboj, जो कि BJP के युवा नेता हैं, उन पर तमाम आरोप लगाए और इस पूरे मामले में Mohit Kamboj ने nawab malik पर यह आपराधिक मामला दर्ज किया था और अब मंझगांव कोर्ट में इस पूरे मामले पर बहस हुई, जिसमें अब 13 दिसंबर तक के लिए ये मामला जो है वो फिलहाल सुरक्षित रखा गया है। यानी आने वाले वक्त में nawab malik की मुश्किलें बढ़नी तय हैं, क्योंकि nawab malik NCP के नेता हैं, महाराष्ट्र में uddhav thackeray सरकार में मंत्री हैं, लेकिन जिस तरीके से वो लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, जिस तरीके से उन्होंने BJP नेताओं पर तमाम मनगढ़ंत आरोप लगाए हैं, इस पूरी कड़ी में अब BJP नेता Mohit Kamboj nawab malik को बकसने के मूड में नहीं है। nawab malik पर लगातार उनकी तरफ से केस दर्ज कराए गए हैं और हाल ही में nawab malik पर ये तीसरा केस Mohit Kamboj ने दर्ज कराया है, जिसकी जानकारी उन्होंने ट्वीट के जरिए दी थी। बता दें कि BJP नेता Mohit Kamboj ने बाकायदा ट्वीट करते हुए ये जानकारी दी थी कि उन्होंने nawab malik पर एक तीसरा केस फाइल किया है। ट्वीट में एक वीडियो उनकी तरफ से पोस्ट किया गया था, जिसमें Mohit Kamboj ने ये जानकारी दी थी और कहा था कि nawab malik ने 7 नवंबर को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आ, Mohit Kamboj पर किडनैपिंग के आरोप लगाए थे, एक्सटॉर्शन के आरोप लगाए थे और यही वजह है कि उन्होंने ये केस nawab malik पर फाइल किया था। और इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि पहला केस जो मैंने फाइल किया था उसमें जमानत के लिए जब 29 नवंबर को वो कोर्ट गए तो वहां कई मीडिया हाउसेस को उन्होंने इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने मेरे ऊपर कई गंभीर आरोप लगाए थे और बिना किसी सबूत के वो मेरे ऊपर के आरोप लगा रहे हैं। एक 1100 करोड़ के फ्रॉड का आरोप भी उन्होंने मेरे ऊपर लगाया। ये भी जानकारी Mohit Kamboj की ओर से दी गई। तो उनकी तरफ से उस वीडियो में यही कहा गया कि nawab malik के पास कोई सबूत नहीं है और बिना किसी सबूतों के वो बेबुनियाद इस तरीके के आरोप लगा रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ झूठ की राजनीति करने वाले लोग हैं।
महाविकास अघाड़ी सरकार सिर्फ और सिर्फ झूठ की राजनीति कर रही है, लेकिन वो अब कानूनी लड़ाई इस पूरे मामले को लेकर लड़ेंगे, वो कोर्ट जाएंगे। nawab malik को अब कटघरे में खड़ा होना पड़ेगा, nawab malik को अब मेरे खिलाफ सबूत देने होंगे, ये Mohit Kamboj की ओर से कहा गया है। जाहिर तौर पर शुरू में ही हमने देखा कि आर्यन खान क्रूज ड्रग मामला सामने आने के बाद जिस तरीके से nawab malik ने NCB के जोनल डायरेक्टर Sameer wankhede को घेरा, लेकिन इस बीच उन्होंने BJP नेता Mohit Kamboj पर भी कई गंभीर आरोप लगाए थे। उन्होंने आरोप लगाया था कि Sameer wankhede और Mohit Kamboj मिले हुए हैं और तब ये शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान पर कार्रवाई की गई है। आर्यन खान को किडनैप करने की पूरी स्क्रिप्ट रची गई है और ये स्क्रिप्ट किसी और ने नहीं बल्कि BJP नेता Mohit Kamboj ने रची है। इस तरीके के आरोप nawab malik की ओर से लगाए गए थे। बाकायदा हर रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी और यही वजह है कि Mohit Kamboj की ओर से ये केस फाइल किया गया था, जिसकी जानकारी उन्होंने ट्वीट में दी थी। उन्होंने लिखा था कि ये तीसरा आपराधिक मामला जो कि मियां nawab malik पर मैंने दर्ज कराया है, मियां के खिलाफ धारा 499 और 500 आईपीसी के तहत ये जो केस है वो फाइल किया गया है और अब nawab malik को तर्क देना होगा, ये Mohit Kamboj की ओर से ट्वीट किया गया था। तो फिलहाल Mohit Kamboj BJP के नेता हैं और nawab malik पर लगातार हमलावर हैं। हर रोज उनकी तरफ से ट्वीट किए जा रहे हैं और ट्वीट करते हुए जानकारी दी जा रही है बाकायदा कि कितने केस उन्होंने कब nawab malik पर दर्ज कराए हैं। उन्होंने बताया है कि 29 अक्टूबर को सांता क्रूज पुलिस स्टेशन में धमकी देने के लिए उन्होंने पुलिस में एक शिकायत दर्ज कराई थी nawab malik के खिलाफ। वहीं दूसरा केस 13 नवंबर को mumbai police कमिश्नर को पूरी घटना के बारे में उन्होंने जानकारी दी थी कि आखिर किस तरीके से nawab malik उन पर बेबुनियाद आरोप लगा रही हैं, वो भी शिकायत उन्होंने पुलिस में दर्ज कराई थी। इसके अलावा 29 नवंबर को सेफरी पुलिस स्टेशन में आईपीसी 1980 की धारा 188, 269, 270 और 34 के लिए उन्होंने एक शिकायत पुलिस में दर्ज कराई थी। ये तमाम शिकायतें हैं जो nawab malik के खिलाफ Mohit Kamboj ने दर्ज कराई है। क्रिमिनल केस नंबर सात हजार छह सौ चौरासी पचपन दो हजार इक्कीस, जिसमें मंत्री जमानत सेफरी कोर्ट में है, ये जानकारी भी उनकी तरफ से ट्वीट करते हुए दी गई है। हाईकोर्ट सूट नंबर पच्चीस हजार आठ सौ सत्रह में 100 करोड़ रुपए का हर्जाना। इसके अलावा आपराधिक मामला संख्या पच्चीस जीरो आठ एक जीरो आठ, ये भी इस मामले का जिक्र उन्होंने किया है। उन्होंने कहा है कि ये पूरा मामला फिलहाल सेफरी कोर्ट में है। तो तमाम जानकारी उनकी तरफ से लगातार ट्वीट करते हुए दी जा रही है कि किस तरीके से वो nawab malik पर अब कानूनी कार्रवाई चाहते हैं। nawab malik अब कानूनी रूप से सामने आए। बहुत हो गया Twitter पर आपस में उलझना, Twitter पर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला। अब जाहिर तौर पर जवाब जो है Nawab Malik को कोर्ट में देना होगा और यही वजह है कि Nawab Malik पर लगातार Mohit Kamboj हमलावर हैं। वजह बिल्कुल साफ है, महाराष्ट्र में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ड्रग माफियाओं पर कार्रवाई कर रही है। Nawab Malik को लगता है कि ये कार्रवाई जो है वो BJP नेताओं और केंद्रीय मंत्रियों के इशारे पर हो रही है, केंद्र सरकार के इशारे पर यह कार्रवाई हो रही है। और चूंकि Nawab Malik के दामाद समीर खान इस पूरे क्रूज ड्रग मामले में फंसे हुए हैं और क्योंकि वो जमानत पर फिलहाल बाहर हैं, तो ऐसे में कोशिश Nawab Malik ये कर रहे हैं कि इस पूरे मामले में अपने दामाद समीर खान को बचाया जाए। लेकिन फिलहाल Mohit Kamboj से लेकर BJP नेता देवेंद्र फडणवीस, तमाम BJP नेता Nawab Malik पर हमलावर हैं। Nawab Malik की पोल खोल रहे हैं कि आखिर क्यों Nawab Malik ड्रग माफियाओं को संरक्षण दे रहे हैं, आखिर क्यों वो ड्रगिस्ट का बचाव कर रहे हैं। इन नशेड़ियों के समर्थन में Nawab Malik उतरे हुए हैं, क्योंकि कुल मिलाकर ये पूरा मामला जो है वो उनके दामाद समीर खान के इर्द गिर्द घूमता है और उन्हें बचाने के लिए ही Nawab Malik BJP नेताओं पर आरोप लगा रहे हैं, NCB के Zonal Director Sameer wankhede पर आरोप लगा रहे हैं। लेकिन फिलहाल आपको बता दें, Bombay High Court ने Nawab Malik पर एक बड़ा निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि Nawab Malik अब चार महीने तक यानी मार्च तक अब Sameer wankhede पर कोई टिप्पणी नहीं कर पाएंगे। और अब Nawab Malik हाथ पर हाथ धरे बैठे हुए हैं, लेकिन Mohit Kamboj का ये कहना है कि जो उन पर आरोप लगाए गए हैं, जो उन पर ये आरोप लगाया गया है कि आर्यन खान को किडनैप करने में किडनैप करने की ये पूरी साजिश थी और इसमें ये BJP के नेता Mohit Kamboj शामिल थे। एक्सटॉर्शन का मामला भी Nawab Malik ने आ, उसका जिक्र किया था। तो तमाम चीजें जो हैं, तमाम जो आरोप हैं वो सिर्फ और सिर्फ राजनीति से प्रेरित है और यही वजह है कि उन्होंने Nawab Malik पर ये तमाम जो मामले हैं वो दर्ज कराए हैं। हालांकि आपको बता दें, Mohit Kamboj BJP के जो नेता हैं उन्होंने दरअसल एक मानहानि का केस भी Nawab Malik पर दर्ज कराया था, जिस तरीके से उन पर आरोप लगाए थे, जिसके बाद उन्हें हालांकि कोर्ट से जमानत मिल गई है और पंद्रह हजार रुपये के निजी मुचलके और अग्रिम जमानत उन्हें दी गई है और उन्हें पांच हजार रुपये जमा करने के लिए भी कोर्ट में कहा गया है। तो Nawab Malik को भले ही एक केस से राहत मिली हो, लेकिन अभी कई केस ऐसे हैं जो Nawab Malik पर अलग-अलग थानों में दर्ज हैं। न सिर्फ वो केस Mohit Kamboj ने दर्ज कराए हैं, बल्कि इसके अलावा Sameer wankhede के परिवार की ओर से भी महाराष्ट्र के अलग-अलग थानों में Nawab Malik के खिलाफ केस दर्ज कराया गया है। एससी एसटी एक्ट के तहत भी उन पर कई मामले दर्ज हैं। इसके अलावा कई और BJP नेताओं ने भी Nawab Malik पर कई केस दर्ज किए हैं।
ये केस न सिर्फ इसलिए दर्ज किए गए हैं चूंकि उन्होंने NCB के जोनल डायरेक्टर Sameer wankhede पर ये गंभीर आरोप लगाए हैं, बल्कि ये केस इसलिए भी दर्ज किए गए हैं क्योंकि इसमें उन्होंने महिलाओं पर आपत्तिजनक टिप्पणियां की हैं। Sameer wankhede की बहन और पत्नी पर ये गंभीर और बेबुनियाद आरोप उन्होंने लगाए, उनकी तमाम पर्सनल फोटोज को अपने Twitter अकाउंट पर शेयर किया। एससी एसटी एक्ट के तहत उन पर केस दर्ज किए गए हैं क्योंकि उन्होंने Sameer wankhede को घेरने के लिए जिस तरीके से जातिगत टिप्पणी की है, धर्म को लेकर तमाम सवाल उठाए हैं, तो कुल मिलाकर NCP के नेता nawab malik की मुश्किलें बढ़ी हुई हैं। BJP नेता Mohit Kamboj का साफ तौर पर यह कहना है कि महाविकास अघाड़ी सरकार सिर्फ ये झूठ की राजनीति कर रही है, जो खुद वसूली में उलझी हुई है वो इस तरीके से अब BJP नेताओं को घेरने के लिए ये तमाम आरोप हर रोज लगा रही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।